Hello everyone, welcome to Study Mantra by Neha. आज का हमारा टॉपिक है हिस्ट्री के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये जो मैंने वीडियो कवर किया है इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे रिपीटेड क्वेश्चंस हैं और ये एग्जामिनर के फेवरेट क्वेश्चंस हैं, तो वीडियो को पूरा देखना और जो भी मैं एक्स्ट्रा नोट्स बता रही हूँ उस पर भी ध्यान देना क्योंकि क्वेश्चन कभी-कभी उसमें से भी बन जाते हैं। तो पूरा वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। Which is the first discovered site of Indus Valley Civilization? Indus Valley Civilization की पहली डिस्कवर्ड साइट कौन सी है? तो वो है हड़प्पा। अब देखो, first time Indus Valley Civilization term किसने यूज किया था? जॉन मार्शल ने पहली बार। और हड़प्पा साइट किसने डिस्कवर की थी? वो की थी दयाराम साहनी ने। कौन से ईयर में? 1921। बहुत इंपॉर्टेंट है, ईयर भी इंपॉर्टेंट है, इनका नाम भी इंपॉर्टेंट है, तो सारा आप नोट नोट्स बनाना और उसमें नोट डाउन करते जाना। Oldest epic of the world Ramayana written by whom? Ramayana जो है वो oldest epic of the world है। वो, वो किसने लिखी है? वो लिखी है वाल्मीकि जी ने। अब रामायण को और क्या बोलते हैं? आदि काव्य भी बोला जाता है। लॉन्गेस्ट एपिक पूछा जाए अगर वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट एपिक कौन सा है तो वो है महाभारत। वो किसने लिखी है? वेदव्यास जी ने लिखी है। Who is the founder of Shishunaga dynasty? Shishunaga dynasty के फाउंडर कौन है? वो है Shishunaga. Shishunaga Shishunaga succeeded by Kal Ashoka. Shishunaga को सक्सीड किसने किया था? काल अशोक ने। Second Buddhist council was conducted under the patronage of king Kal Ashoka of Shishunaga dynasty. Second Buddhist council जो हुई थी वो किसके राज में हुई थी? वो हुई थी काल अशोक के राज में, जो कि शिशुनाग डायनेस्टी के राजा हैं। और कब हुई थी सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल? 383 बीसी में। कहाँ पे? वैशाली में हुई थी। और उसके प्रेसिडेंट कौन थे? सबा कामी। ठीक है, याद रखना सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी काल अशोक के अंडर में 383 बीसी में, वैशाली में हुई थी और उसके प्रेसिडेंट थे Sabha Kami. Who shifted the capital from Rajgriha to Pataliputra of Magadha dynasty? Answer is Udayin. Pataliputra किसने फाउंड किया था? उदयन ने। और उदयन कौन था? अजातशत्रु का बेटा था, जिसने उदयन ने ही अजातशत्रु को मारा था। और अजातशत्रु कौन था? बिंबिसार का बेटा था। बिंबिसार कौन था? फाउंडर ऑफ हर्यंका डायनेस्टी। जो मगध एम्पायर में हर्यंका डायनेस्टी थी उसका फाउंडर कौन था? बिंबिसार। बिंबिसार का बेटा था अजातशत्रु एंड अजातशत्रु का बेटा था उदयन। न्यू राजगृह सिटी किसने बसाई थी? वो बनाई थी बिंबिसार ने।
When was first battle of Panipat fought? Panipat की पहली लड़ाई कब लड़ी गई? 1526 में। वो किसके बीच में लड़ी थी? बाबर एंड इब्राहिम लोदी के। बाबर जीता था उसमें। सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था? 1556 में अकबर एंड हुमायूं के बीच, और अकबर जीता था इसमें। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत किसके बीच हुआ था? मराठा एंड अहमद शाह अब्दाली के बीच 1761 में। कौन जीता था? अहमद शाह अब्दाली जीते थे। सारे जो एक्स्ट्रा नोट्स है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आप याद रखना। Where did Gautam Buddha delivered his first sermon? जो सरमन उन्होंने दिया है उसे क्या बोलते हैं? धर्म चक्र परिवर्तन। ये भी याद रखना, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि सरमन जो उन्होंने दिए उन्हें क्या बोलते हैं? धर्म चक्र प्रवर्तन। तो गौतम बुद्ध ने पहला सरमन कहाँ दिया था? वो दिया था सारनाथ में। गौतम बुद्ध जो है बुद्धिज्म के फाउंडर है, उनका जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी, नेपाल में। कभी हुआ था? 563 बीसी वैशाख पूर्णिमा के दिन। ये भी एग्जाम में पूछा गया कि कौन से डे पे, तो ये भी याद रखो वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था। उनके फादर का नाम था सुबोधना, मदर का नाम था माया देवी और वाइफ थी यशोधरा। उनके चाइल्ड का, बच्चे का नाम था राहुल। गौतम बुद्ध का चाइल्डहुड नेम क्या था? सिद्धार्थ। उनके हॉर्स का नाम था कंथका। और उन्होंने घर कब छोड़ा था? जब वो 29 इयर्स के थे। उस चीज को बोलता, बोला जाता है महाभिनिष्क्रमण। जो उन्होंने घर छोड़ा था उसे बोला जाता है महाभिनिष्क्रमण। उनके जो पहले टीचर थे वो थे आला, अलारा कलाम। एनलाइटमेंट था, एनलाइटमेंट जो उन्हें मिला था, निर्वाण प्राप्ति, वो कहाँ पे मिली थी? बोध गया में मिली थी। और उनकी जो डेथ हुई थी उसे बोलते हैं महापरिनिर्वाण। कहाँ पे हुई थी उनकी डेथ? कुशीनगर में हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये सारे, आप याद रखना। Tomb of Humayun was built by whom? Tomb of Humayun किसने बनाया था? वो बनाया था हाजी बेगम ने। Tomb of Humayun prototype of Taj है, मतलब ताज को, ताज के पहले जो बना था वो टॉम्ब ऑफ हुमायूं बना था। टॉम्ब ऑफ हुमायूं की को देख के ताजमहल बनाया गया है। बायोग्राफी ऑफ, बायोग्राफी क्या थी हुमायूं की? हुमायूं नामा, जो किसने लिखी थी? गुलबदन बेगम ने। Humayun built Din Panah second capital in Delhi. Humayun ने दीन पनाह को सेकंड कैपिटल बनाया था दिल्ली में। हुमायूं की डेथ कैसे हुई थी? जब वो उनकी लाइब्रेरी की सीढ़ी से फिसल के उनकी डेथ हो गई थी। हुमायूं के टाइम में उन्होंने दो बैटल लड़ी थी। बैटल ऑफ चौसा 1539 की किसके बीच? हुमायूं एंड शेरशाह सूरी के बीच। कौन जीता था? शेरशाह सूरी। और बैटल ऑफ कन्नौज, जो बैटल ऑफ बिलग्राम भी बोलते हैं उसे, 1540 में हुमायूं एंड शेरशाह सूरी के बीच। दोनों की दोनों लड़ाई कौन जीता था? शेरशाह सूरी जीता था। याद रखिए 39 40 दो युद्ध हुए थे, चौसा का और कन्नौज का, और दोनों की दोनों हुमायूं और शेरशाह के बीच हुए थे और दोनों, दोनों जीता था शेरशाह सूरी ने।
Cape route from Europe to India was discovered by, जो केप रूट है यूरोप से इंडिया का, वो किसने डिस्कवर किया था? वो किया था वास्को डी गामा ने। कब डिस्कवर किया था? 1498 में। और जो वास्को डी वास्को डी गामा था वो पोर्चुगीज सेलर था। He reached India via Atlantic Ocean at Calicut on Malabar coast. वो कहाँ पे आया था? कैलिकट में आया था अटलांटिक ओशन के थ्रू। अब देख लेते हैं कि जो फॉरेन ट्रैवलर्स है वो इंडिया में कब कब आए। जैसे पोर्चुगीज कब आए थे? 1498 में। डच आए थे 1602 में, इंग्लिश आए थे आए थे 1608 में, जो डेनमार्क से आए थे डैनिश 1616 में, और फ्रेंच जो आए थे 1664 में। Who was the founder of Brahmo Samaj in 1828? 1828 में ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की थी? वो की थी राजा राम मोहन रॉय ने। तो डेट भी याद रखना है, उनके फाउंडर भी याद रखना है। और आर्य समाज के फाउंडर कौन थे? दया दयानंद सरस्वती 1875 में। Who is the author of the book Gita Rahasya? Gita Rahasya के ऑथर कौन है? वो है बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक। बाल गंगाधर तिलक को ही लोकमान्य तिलक बोला जाता है। He written this book when he was in Mandalay jail in Burma. ये बुक उन्होंने कब लिखी थी? जब वो मांडला जेल में थे बर्मा के। अभी तो उसका नाम म्यांमार हो गया है, पहले बर्मा हुआ करता था। उन्होंने दो न्यूज़पेपर स्टार्ट किए थे, केसरी और मराठा। केसरी पेपर जो है वो मराठी लैंग्वेज में था और जो मराठा पेपर है वो कौन सी लैंग्वेज में था? इंग्लिश लैंग्वेज में था। उनके स्लोगन थे Swaraj is my birth right and I shall have it. कभी कभी सिर्फ स्लोगन ही पूछ लिया जाता है कि कौन से लीडर का स्लोगन है, तो सब चीज इंपॉर्टेंट है। उनका आ, उनको टाइटल दिया गया था father of Indian unrest. Father of Indian unrest उन्हें बोला गया था। कौन ने दिया था ये टाइटल? वैलेंटाइन शिरोल ने। When was Poona Pact sign? Poona Pact कब साइन किया गया है? 1932 में। किसके बीच साइन हुआ था? Mahatma Gandhi and B R Ambedkar के बीच। कहाँ पे? यरवड़ा सेंट्रल जेल जो पुणे में है। लेकिन महात्मा गांधी की जगह कौन ने साइन किया था? मदन मोहन मालवीय ने साइन किया था। स्लोगन दिल्ली चलो वॉज गिवन बाय, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। ये स्लोगन उन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी को मोटिवेट करने के लिए यूज किया था कभी 1944 में, जब आईएनए ने मिलिट्री कैंपेन स्टार्ट किया था बर्मा में, बर्मा के अगेंस्ट। और एक और स्लोगन था उनका, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, वो है give me blood blood and I will give you freedom.
Who is the founder of Indian National Congress? Indian National Congress के संस्थापक कौन है? वो है ए ओ ह्यूम। ए ओ ह्यूम ने कब फाउंड फाउंड किया था? आईएनसी कब बनाया था? वो बनाया था 1885 में। याद रखना डेट 1885 में। पहला सेशन था जिसके प्रेसिडेंट कौन थे? डब्ल्यू सी बैनर्जी। और पहला सेशन कहाँ हुआ था? बॉम्बे के गोकुल, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। और वहां पे कितने डेलीगेट्स ने अटेंड किया था? 72 डेलीगेट्स ने अटेंड किया था। और जो बॉम्बे में होने वाला था सेशन, पहले प्लेस क्या डिसाइड की थी? डिसाइड की थी पुणे, बट कॉलेरा फैल गया था वहां पे, इसीलिए बॉम्बे में शिफ्ट कर दिया गया था। Who is known as the Shakespeare of India? Bharat का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को कहा जाता है। कालिदास जो है वो पोएट थे। किसके दरबार में? चंद्रगुप्त टू के दरबार में पोएट थे। इनके जो फेमस प्ले हैं वो मैंने लिख दिए हैं, शकुंतला एंड मेघदूतम। ये एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं तो इन्हें भी याद रखना। When was Kalinga war fought? Kalinga का युद्ध कब लड़ा गया? वो लड़ा गया 261 बीसी में। Kalinga war, Kalinga war was fought between किसके बीच हुआ था? Mauryan empire king Ashoka and Raja Anant Padmanabha. कब? 261 में ये दोनों के बीच हुआ था। और जीता कौन था? अशोक ने बैटल जीती थी। और उसके बाद ये बैटल के बाद अशोक ने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया था। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन यही एंड हुआ होता है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.